Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा बारह इतिहास का जो एक इंपॉर्टेंट Chapter है विद्रोही और राज अठारह का आंदोलन, जो पार्ट 11 है, आज उसके हम most important questions देखने वाले हैं। उस Chapter को हमने कंप्लीट कर लिया, उसके NCERT सॉल्यूशन और एमसीक्यूज भी देख लिए। Playlist में आप जाकर जरूर उसकी पढ़ाई करें, उसको ठीक से समझें। लेकिन आज हम इसके कुछ most important questions देखेंगे, यानी ऐसे क्वेश्चन जो आपको एक तरह से जिसकी जानकारी आंसर राइटिंग के लिए भी जरूरी है और जो फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है वहां से वो भी रिवाइज हो जाएंगे। तो आइए कुछ इंपॉर्टेंट ऐसे क्वेश्चंस को देखते हैं। पर उससे पहले एक बात ध्यान रखें स्टूडेंट्स कि Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप घर बैठे कक्षा छह से बारह तक की सारी अध्ययन बिल्कुल निःशुल्क कर सकते हैं। यानी आप किसी स्टेट बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो या CBSE बोर्ड से, आप अपने सभी चैप्टर्स की पढ़ाई यहां पर बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के कर सकते हैं। यहाँ कुछ सब्जेक्ट पढ़ने के बाद, कुछ चैप्टर्स पढ़ने के बाद आपको किसी तरह का पेड सब्सक्रिप्शन लेने की नहीं कहा जाएगा। सारी की सारी बिल्कुल शिक्षा निःशुल्क है Magnet Brains Hindi पर। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन और देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण सवाल। जैसे पहले कुछ एमसीक्यूज को देखें तो सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रारंभ कहाँ हुआ? अब देखिए वो ऐतिहासिक आर्मी की छावनी, जिस छावनी से ये विद्रोह पहली बार भड़का, और उस वो कहां से हुआ? मेरठ से। तो उत्तर प्रदेश का जिला है मेरठ। तो 10 जून अठारह सौ सत्तावन को यहां से ये आ, ये फैला था, 10 मई। अगला सवाल, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रारंभ की तारीख क्या थी? तो सही जवाब ग हो जाएगा 10 मई। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ की छावनी में जहां पर क्या कर दिया गया, वहां पर सैनिकों ने विद्रोह कर दिया और विद्रोह के बाद ये फिर दिल्ली की तरफ कूच कर गए। अगला सवाल है, मेरठ छावनी में सिपाहियों ने विद्रोह किया 10 मई अठारह सौ सत्तावन, 15 मई अठारह सौ सत्तावन, 20 मई। ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए बार बार रिपीट हो रही है, 10 मई अठारह सौ सत्तावन। सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत में अंग्रेज गवर्नर जनरल कौन थे? Lord Dalhousie, Lord Canning, Lord Ripon, Lord Wellesley. अब लॉर्ड वेलेजली और रिपन तो बाद में आए, डलहौजी ने पहले व्यवगत सिद्धांत के कारण जो है वहां पर असंतोष बना दिया था। सही जवाब इसका हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग, ठीक है, और ये वायसराय भी बन गए बाद में। सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय उत्तर प्रदेश के बड़ौत परगने गांव में संगठित करने वाले नेता कौन थे? भूरामल, शाहमल, पीरामल, लादूमल। सही जवाब शाहमल। ये अंडर the lines के सवाल हैं जिसको आपको जरूर ध्यान रखना है। इसके अलावा जैसे आपको ये भी ध्यान रखना है कि किस किस इलाके में कौन नेतृत्व कर रहा था। जैसे लखनऊ में हजरत महल कर रही थी, ठीक है, नाना साहिब कानपुर वाला, बिहार में कुंवर सिंह, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में ऐसे कम से कम दो और जगह बताइए जहां वहां पर नेतृत्व कोई ना कोई नेता कर रहा हो। तो ये आपके लिए एक टास्क है, इसको आपको जरूर बताना है। इन सवालों को विशेष रूप से आप ध्यान रखें। अगला सवाल है कि छोटा नागपुर में कोल आदिवासियों का नेता था बुद्धू भगत, सिद्धू, मोनू, भीकू। तो सिद्धू कानू तो आपको पता ही अलग, बुद्धू भगत जो है ये कोल आंदोलन का बिल्कुल सही जवाब है। सती प्रथा को अवैध घोषित करने वाला कानून कब बना? 1828, 1829, 1835, 1827। तो लॉर्ड विलियम बेंटिक, आपका नाम, आपने नाम सुना होगा, governor general Lord William बेंटिक। तो सती प्रथा के खिलाफ, ठीक है, सही जवाब क्या हो जाएगा? अठारह ठीक है, राजा राममोहन राय। ये गिलास फल एक दिन हमारे ही मुंह पर आकर गिरेगा, ये किसका कहना था? तो ये कहना था लॉर्ड डलहौजी का। दिल्ली पहुंचकर सिपाहियों ने अपना नेता किसको घोषित किया? बहादुर शाह जफर, रानी लक्ष्मीबाई, नाना धोंडोपंत और बेगम हजरत महल। तो लक्ष्मीबाई झांसी में लड़ रही थी, बेगम हजरत महल तो लखनऊ में। सही जवाब इसका बहादुर शाह जफर हो जाएगा, जो अंतिम मुगल सम्राट शामिल हुआ, बाद में उनको काला पानी दे दिया गया। ठीक है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? बहादुर शाह जफर। फिरंगी शब्द कहाँ की भाषा, क्योंकि ये बहुत उस समय प्रचलित हुआ था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में। सही जवाब है अरबी। व्यपगत नीति या राज्य अपहरण नीति, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स वाली जो कहानी थी, ये किसने, किससे संबंध है ये? तो ये संबंध है लॉर्ड डलहौजी से। बेसिकली क्या रहता था कि भाई अगर किसी राजा का उत्तराधिकारी नहीं है तो वो जो नगर होता था वो पूरी तरह से हड़प लिया जाता था, लैप्स हो जाता था, माना जाता था कोई उत्तराधिकारी नहीं है, हड़प के साम्राज्य में शामिल कर लिया जाता था। ठीक है, अब आता है अति लघु के तरफ कि सहायक संधि क्या थी। इसको मैं कहता हूं सरेंडर संधि। बेसिकली सहायक संधि मतलब सरेंडर संधि। सहायक संधि को इसके प्रमुख बिंदु की स्पष्ट कीजिए या इस पर टिप्पणी लिखिए। तो सन सत्रह सौ अट्ठानवे में लॉर्ड वेलेजली द्वारा देसी राज्यों को हड़पने के लिए एक संधि का प्रारूप निर्मित किया गया, इसे ही सहायक संधि कहा जाता है। संधि करने वाले राज्य को एक ब्रिटिश सैनिक रेजिमेंट अपने यहाँ रखना होता था। अब इसमें क्या रहता था बेसिकली, ये जैसे मैंने कहा ना कि ये सरेंडर संधि था, इसमें यह था कि भाई आप हमारे को अपना सुप्रीम मानेंगे, आप राजा बने रहिए, आपको हमारे यहाँ एक सैन्य टुकड़ी रखनी पड़ेगी, वो सैन्य टुकड़ी भी आपको अपने खर्चे पर रखनी है, हमसे पूछे बिना हम ना किसी से युद्ध करेंगे, ना समझौता करेंगे, ना किसी से दोस्ती करेंगे, ना किसी को युद्ध में जाकर मदद करेंगे। तो कुल मिलाकर एक तरह से सरेंडर वाली कंडीशन थी। तो संधि करने वाले राज्य को एक ब्रिटिश सैनिक रेजिमेंट अपने यहां रखना होता था। सैनिक रेजिमेंट का व्यय सहायक संधि करने वाले राज्य को वहन करना होता था। संधि करने वाला राज्य न तो किसी शासक के साथ संधि कर सकेगा और न ही अंग्रेजों की अनुमति के बिना किसी के युद्ध में हिस्सा ले सकेगा। संधि करने वाले राज्य की बाहरी और आंतरिक चुनौती से अंग्रेज रक्षा करेंगे। अंग्रेज कहते थे हम आपकी रक्षा करेंगे, आप चिंता मत करिए, लेकिन आप किसी के साथ संधि नहीं करेंगे, किसी के साथ संबंध बना के नहीं रखेंगे। लॉर्ड डलहौजी ने अवध का विलय किस आधार पर किया? तो लॉर्ड डलहौजी ने अवध का विलय व्यपगत संधि संधि के आधार पर किया था। अगला सिद्धांत है कि सन अठारह सत्तावन में और अवध में व्यपगत में बेसिस उन्होंने ये लगाया कि यहाँ का प्रशासन ठीक नहीं है और शासन करने में आप सक्षम नहीं है। अठारह सत्तावन में कानपुर के विद्रोह पर प्रकाश डालिए। तो 4 जून अठारह सौ सत्तावन को कानपुर में विद्रोह प्रारंभ हो गया। 5 जून को कानपुर अंग्रेजों के हाथ से निकल गया और नाना साहब को पेशवा घोषित कर दिया। देखिए मैंने NCERT सॉल्यूशंस कराए हैं, इसके साथ साथ आपको ये मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट सॉल्यूशंस करा रहा हूं। जो NCERT के अलावा क्वेश्चंस और बन सकते थे वो मैंने इंपॉर्टेंट रूप से यहाँ पे ज्यादातर रखने का प्रयास किया, इसलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, इनके थ्रू आप आंसर्स को रिवाइज कर सकते हैं। हो सकता है कि क्वेश्चन का लैंग्वेज चेंज हो जाए, लेकिन हर आंसर्स को लिखते समय ये फैक्ट आपको काम आएंगे, इस बात का ध्यान रखें।
तो 5 जून को कानपुर अंग्रेजों के हाथ से निकल गया और नाना साहब वहां पर लीड करने लगे। यहां अजीमुल्ला खान नाना साहब के मुख्य सलाहकार थे। कानपुर में अनेक अंग्रेज मारे गए। अंग्रेजों ने कानपुर पर पुनः अधिकार करने के लिए इलाहाबाद से सेना भेजी। नाना साहब ने कानपुर की रक्षा करने का प्रयास किया, किंतु उन्हें सफलता नहीं मिली। उन्हें भी नेपाल के जंगलों में भागने के लिए विवश होना पड़ा और अंग्रेजों ने कानपुर पर अधिकार करके जनता पर अत्याचार किया। तो ये ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में कानपुर की स्थिति थी। अगला सवाल है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में मंगल पांडे के योगदान को क्यों नहीं भुलाया जा सकता? तो वहीं से तो कहानी शुरू हुई। बैरकपुर वाला पूरा मामला था। वहां पर जो इनफील्ड गन की जो गोली आती थी उसमें कहा गया कि इसमें चर्बी है सुअर की और, और गायों की, तो इसमें उन्होंने उसको यूज करने से मना कर दिया और सारी कहानी शुरू हो गई। तो यह एक संगठित क्रांति थी और इसके लिए संपूर्ण भारत की क्रांति तिथि इकतीस मई अठारह सौ सत्तावन को निश्चित की गई थी, परंतु बैरक के सिपाही मंगल पांडे के क्रांतिकारी कार्य के कारण समय से पहले फैल गई। 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को जब बैरकपुर में चर्बी मिले कारतूस को मुंह से काटकर प्रयोग करने के लिए कहा गया तो मंगल पांडे ने इंकार कर दिया। जब कुछ अंग्रेज सैनिक अधिकारी उन्हें गिरफ्तार करने के लिए आगे बढ़े तो मंगल पांडे ने उनमें से कुछ को जान से मार दिया, परंतु अंत में उन्हें गिरफ्तार करके 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी दे दी गई। तो यहां से क्रांति शुरू हुई, फिर इसके बाद मेरठ में दिखाई पड़ी। अब अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दो कारण लिखिए। तो दो कारणों में एक तो अंग्रेज अधिकारियों की तानाशाही, जो जो एक तरह से कह सकते हैं ऑटोक्रेसी थी अंग्रेज अधिकारियों की, जिस पद पर भी वो बैठे होते थे वहां पर तानाशाही करते थे, अपने जो नीचे वालों को, किसानों को, हर आदमी को परेशान करते थे। तो सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का एक प्रमुख कारण यह भी था कि अंग्रेज अफसर भारतीय व्यापारी और कृषकों के साथ दुर्व्यवहार करते थे। वे व्यापारियों का माल कम दामों पर बलपूर्वक ले लेते थे और जुलाहों को कम मूल्य देकर कपड़े का थान ले जाते थे। तो जो रॉ मटेरियल कच्चा माल बेचा जाता था उसको आने पौने दामों में वो खरीद के ले जाते थे। उसके लिए वो जबरदस्ती भी करते थे, मजबूर भी करते थे कि किस तरह के अनाज आपको उगाने हैं। जैसे एक आपको याद होगा, हालांकि वो बहुत बाद की घटना थी, इससे ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तुरंत घटना नहीं थी, लेकिन ऐसा होता था किसानों के साथ। जैसे इंडिगो फार्मिंग, तीन कट्ठिया सिस्टम जो गांधी जी के समय आया कि ये मजबूर कर दिया अंग्रेजों ने किसानों को कि आप एक बीघे में से तीन कट्ठा कम से कम नील की खेती करेंगे, तो ऐसा भी रहता था। इन अमानवीय चरों के विरुद्ध ऊपर से लेकर नीचे तक सभी वर्ग और क्षेत्रों में अंग्रेजों के विरुद्ध आक्रोशपूर्ण विद्रोह की भावना पनप रही थी। ठीक, अगला सवाल है कि सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में मौलवी अहमदुल्ला शाह की क्या भूमिका थी? तो मौलवी अहमदुल्ला शाह की भूमिका सुनिए। मौलवी अहमदुल्ला शाह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अहम भूमिका निभाने वाले अनेक मौलवियों में से एक थे। हैदराबाद में शिक्षित शाह काफी कम उम्र में उपदेशक बन गए। अठारह सौ छप्पन में उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद का प्रचार करके लोगों को विद्रोह के लिए तैयार करते हुए गांव-गांव जाते देखा गया। वे एक पालकी में बैठकर चलते थे, पालकी के आगे आगे ढोल और उनके पीछे उनके समर्थक होते थे और लोग उन्हें डका शाह कहने लगे थे। तो कुल मिलाकर उन्होंने क्या किया, ब्रिटिशर्स के खिलाफ लोगों को भड़काया। ब्रिटिश अफसर इस बात से परेशान थे कि मौलवी के साथ हजारों लोग जुट रहे हैं और बहुत सारे मुसलमान उन्हें पैगंबर मानने लगे थे।
और मानते थे कि इस्लाम के आदर्शों से वे ओतप्रोत हैं। जब सन अठारह सौ छप्पन में वो लखनऊ पहुंचे तो पुलिस ने उन्हें शहर में उपदेश देने से रोक दिया। अठारह सत्तावन में उन्हें फैजाबाद जेल में बंद किया गया, यहाँ बहुत उन्होंने लीड किया। रिहा होने पर बाईसवीं नेटिव इन्फेंट्री के क्रांतिकारियों ने अपना नेता चुन लिया। उन्होंने चिन्हाट के विख्यात संघर्ष में हिस्सा लिया और हेनरी लॉरेंस की अगुवाई वाली टुकड़ियों को मुंह की खानी पड़ी और मौलवी साहब को उनकी बहादुरी और ताकत के लिए जाना जाता था। तो ये उन्होंने फैजाबाद के आसपास लीड किया था सेना को। अगला सवाल है कि यदि चर्बी वाले कारतूसों की घटना ना होती तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह ना होता, इस बारे में आप क्या सोचते हैं? अब देखिए, ये थोड़ा सा एनालिटिकल क्वेश्चंस डाले गए हैं ताकि आप थोड़ा सा थिंकिंग बेस्ड भी आंसर्स बना सकें कि अगर जो घटनाक्रम था, डायरेक्ट फैक्चुअल चीजें तो आपने देखी हैं, जो घटनाक्रम हुआ उसका सीक्वेंस क्या है और अगर ना होता तो क्या घटनाक्रम में परिवर्तन आता, तो आंसर फ्रेमिंग आप ठीक से समझ पाएंगे। तो हमारे विचार में यदि चर्बी वाले कारतूस की घटना नहीं होती तो यह विद्रोह नहीं होता, क्योंकि यह विद्रोह आकस्मिक नहीं था, ठीक। यह विद्रोह दशकों से जारी अंग्रेजों का, तो भी यह विद्रोह होता, ठीक है, क्योंकि आकस्मिक नहीं था। यह विद्रोह दशकों से जारी अंग्रेजों की शोषणपूर्ण, दमनपूर्ण और भेदभावपूर्ण नीतियों में पिस रहे भारतीय लोगों के रोष का परिणाम था। तो चाहे किसान हो, चाहे खेतीहर मजदूर हो, चाहे इसके अलावा जो यहाँ के पुलिस में भारतीय लोग काम कर रहे थे, आर्मी में भारतीय लोग काम कर रहे थे, सब लोग इस शोषण का शिकार थे। घास के ढेर में चिंगारी लगाने की आवश्यकता थी और चिंगारी क्या हुआ, इस कारतूस ने लगा दी। मतलब तत्, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के तत्कालिक कारणों में ये चर्बी वाली बात को रखा जाता है, इस कारतूस को रखा जाता है। अगला सवाल है, मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर ने विद्रोहियों का नेतृत्व करना क्यों स्वीकार कर लिया? तो उनको भी लग रहा था मरने वाले हैं, कुछ अच्छा कर लें। दस मई अठारह सौ सत्तावन को सैनिकों ने मेरठ में विद्रोह किया और विद्रोही सैनिक ग्यारह मई को दिल्ली पहुंच गए। उन्होंने मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर को बताया कि उन्होंने गाय और सुअर की चर्बी वाले कारतूस दांतों से खींचने के लिए बाध्य कर रहे थे, जिससे हिंदू और मुसलमान दोनों का धर्म भ्रष्ट हो सकता था। इस समय बहुत से सैनिक लाल किले में प्रविष्ट हो गए और इन परिस्थितियों में मुगल सम्राट को विद्रोहियों का नेतृत्व स्वीकार करना पड़ा। उनको भी ये लगा कि भाई हमारी बादशाहत बस नाम की है, हम कुछ कर तो पाते नहीं हैं, तो क्यों ना अगर इतने लोगों का समर्थन मिल रहा है और लोग उनको मजबूर भी कर रहे थे, तो उन्होंने क्या किया, इस नेतृत्व को स्वीकारना एक्सेप्ट कर लिया और उन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया। अब खान बहादुर खां पर टिप्पणी देखिए तो खान बहादुर खां रुहेला सरकार सरदार हाफिज रहमत खां के पौत्र थे और उन्होंने रुहेलखंड में विद्रोह का नेतृत्व किया। तो हमने मेन मेन जगहों को देख लिया, लखनऊ में हजरत महल, कानपुर में नाना साहब, दिल्ली में बहादुर शाह जफर, रुहेलखंड अलग से क्वेश्चन पूछेगा तो वहां पर आप खान बहादुर खां को कहेंगे। इनकी गतिविधि का प्रमुख केंद्र बरेली था और बरेली के नाम से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, बरेली में किसने लीड किया। उन्होंने बरेली की ओर बढ़ रही अंग्रेजी सेना को बुरी तरह पराजित किया, लेकिन बाद में उन्हें हिमालय के तराई में भागना पड़ा। बहादुर शाह जफर ने उन्हें वायसराय के पद पर नियुक्त किया। इस पद पर रहते हुए उन्होंने अपनी राजनीतिक योग्यता का परिचय दिया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो छोटे छोटे हैं, जो छूटते हैं अक्सर।
अब लघु उत्तरी में अगर देखा जाए तो सहायक संधि क्या थी या वेलेजली की सहायक संधि के उद्देश्यों की बात कीजिए तो ये एक थोड़ा सा और बड़े में आंसर्स अगर आपको लिखने होंगे तो सहायक संधि लॉर्ड वेलेजली द्वारा सत्रह में तैयार की गई एक व्यवस्था थी। इसकी क्या शर्तें थी? अंग्रेज अपने सहयोगियों को बाहरी और आंतरिक चुनौतियों से रक्षा करेंगे। सहयोगी पक्ष के भू क्षेत्र में एक ब्रिटिश टुकड़ी तैनात की जाएगी। अलग लैंग्वेज में आंसर्स आपको दिखाई दे रहे हैं। सहयोगी पक्ष को इस टुकड़ी के रख रखाव की व्यवस्था करनी होगी। सहयोगी पक्ष ना तो किसी के साथ संधि करेगा और ना बिना अनुमति के युद्ध में भाग लेगा। तो ये मैंने आपको अभी सब्सिडी, इसको अंग्रेजी में कहते थे सब्सिडरी अलायंस, सब्सिडरी अलायंस, ठीक है। अंग्रेजी के शब्दों को भी आपको देखकर याद होना चाहिए। तो जो ये सब्सिडरी अलायंस था, ये जो सिद्धांत था, ये कुल मिलाकर ये था सहायक संधि में कि एक तरह से सरेंडर करने की बात की जाती थी। तो सन 1856 में सहायक संधि के द्वारा अवध को औपचारिक रूप से ब्रिटिश साम्राज्य का अंग घोषित किया गया। अवध पर कब्जा करने की यह प्रक्रिया जरा लंबी चली। सन 1801 में अवध पर सहायक संधि थोप दी गई और इस पर कब्जा करने की मुहिम जरा धीमी चली। अंततः अवध के नवाब को निष्कासित करके कलकत्ता भेज दिया गया। और यहाँ पर एक बहुत बड़ा कारण बताया गया था कि वो आ, सक्षम नहीं है आ, वो शासन करने में। अब देखिए अगला सवाल अवध पर यह है कि अंग्रेजों द्वारा अवध के अधिग्रहण से उस क्षेत्र के तालुकदार किस प्रकार प्रभावित हुए। इस क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट है। अवध के अधिग्रहण के बाद अठारह सौ छप्पन में एक मुफ्त बंदोबस्त के नाम से ब्रिटिश भू राजस्व व्यवस्था लागू की गई। यह बंदोबस्त इस मान्यता पर आधारित थी कि तालुकदार बिचौलिए थे जिनके पास जमीन का मालिकाना हक नहीं था। उन्होंने शक्ति और धोखाधड़ी के माध्यम से अपना प्रभुत्व स्थापित कर उन्हें कर रखा था। अंग्रेजों के आने से पहले तालुकदारों के पास अवध के सड़सठ परसेंट गाँव थे। एक मुफ्त बंदोबस्त लागू होने से संख्या घटकर अड़तीस परसेंट रह गई। तो जो तालुकदारों ने एक अपना वर्चस्व बना रखा था वो वहां से किनारे हो गए। अब अगला सवाल है कि सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के स्वरूप का विवेचन करिए, वो उसकी क्रांति का पूरा स्वरूप कैसा था। तो सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संबंध में इतिहासकारों के विभिन्न मत हैं। कुछ लोगों ने माना कि ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति नहीं बल्कि स्वतंत्रता का पहला आंदोलन था। कुछ लोगों ने माना कि नहीं, ये व्यक्तिगत स्वार्थों की अलग अलग लड़ाई थी, इसलिए इसे हम नहीं मान सकते हैं। टी आर होम्स ने इसे सभ्यता एवं बर्बरता के मध्य एक संघर्ष माना। बड़ा इंपॉर्टेंट लाइन है कि सभ्यता और बर्बरता के बीच एक संघर्ष है, यानी एक है जो देश सभ्यता से जीना चाहता है और कोई उसको बर्बरता कर रहा है, तो इसमें एक संघर्ष है। होम्स का विचार था कि अंग्रेज और भारतीयों के विचार में भारी अंतर था। अंग्रेजों के विकसित सभ्यता होने के और भारतीयों के बर्बर और असभ्य होने के कारण भारतीय अंग्रेजों को समझ न सके। उन्होंने उल्टा थोड़ा इंटरप्रिटेट किया, उन्होंने अंग्रेजों को ज्यादा सभ्य बताया और भारतीयों को बर्बर बता दिया। ठीक है, रोज का विचार था कि यह युद्ध भारतीयों द्वारा ईसाइयों के विरुद्ध किया गया था। सर जेम्स ऑट्रम का विचार है कि सन सत्तावन में विद्रोह मुसलमानों द्वारा अंग्रेजी सत्ता के विरुद्ध किया गया संघर्ष था। जॉन लॉरेंस का मत था कि गदर का मूल कारण सेना तथा चर्बी वाले कारतूस थे। इसका संबंध किसी षड्यंत्र से नहीं लगाया जाता, यद्यपि विद्रोही ने अपनी संख्या बढ़ाने के लिए इससे लाभ उठाया। तो अलग अलग लोगों ने इसकी अलग अलग व्याख्या की है। ठीक है, सर जॉन सीले के अनुसार विद्रोह पूर्ण रूप से देश प्रेम की भावना से रहित तथा स्वार्थपूर्ण सिपाही विद्रोह था, जिसका न कोई भारतीय नेतृत्व था और न ही इसे लोकप्रिय समर्थन प्राप्त था। आरसी मजूमदार इंपॉर्टेंट है, इन्होंने लिखा है कि सन अठारह के विद्रोह को हम तभी स्वतंत्रता संग्राम कह सकते हैं जब हम लोग इसका अर्थ अंग्रेजों के विरुद्ध एक छोटा सा संघर्ष मान लें, परंतु उस दिशा में तो पिंडारियों के अंग्रेज के विरुद्ध संघर्ष अथवा वहाबियों के सिखों के विरुद्ध संघर्ष को भी ऐसा स्वीकार करना पड़ेगा। अब जैसे वी डी सावरकर जैसे कुछ लोगों ने कहा कि ये स्वतंत्रता का पहला आंदोलन था, तो मजुमदार इससे सहमत नहीं हो, कह रहे हैं कि इस तरह के छोटे छोटे संघर्ष तो पिंडारियों ने भी किए हैं, वहाबियों ने किए हैं, तो क्या वो भी पहला संघर्ष संग्राम था? मार्क्सवादी विचार इतिहासकार पीसी जोशी और तलमीज भी इसे विद्रोह को स्वतंत्रता संग्राम नहीं मानते। सावरकर इसे भारतीय स्वतंत्रता का युद्ध मानते हैं। अशोक मेहता ने भी अपनी अठारह सौ सत्तावन एक महान विद्रोह नामक पुस्तक में इस विद्रोह को राष्ट्रीय विशेषता का उल्लेख किया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट, अलग अलग लोगों ने अपनी अलग अलग राय दी है जिसको आपको ध्यान में रखना है। अब दीर्घ उत्तरीय सवालों में अगर चलें तो सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के राजनीतिक और आर्थिक कारणों के कार्यभार की चर्चा कीजिए। तो अगर राजनीतिक कारण पढ़ें तो उसमें व्यपगत सिद्धांत, उसमें गोद निषेध की प्रथा, उसमें जो 1919 का अधिनियम था, ये सारी चीजें थी जिसने असंतोष पैदा किया था। तो पहला लॉर्ड डलहौजी की साम्राज्यवादी नीति, जो एक्सपेंशनरी पॉलिसी थी उनकी। सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रमुख कारण डलहौजी की साम्राज्यवादी नीतियां थीं। उसने उचित अनुचित का विचार छोड़कर साम्राज्य विस्तार की नीति को ही सर्वाधिक महत्व दिया। उसने गोद निषेध के सिद्धांत एवं युद्ध द्वारा अनेक राज्यों को बड़े अन्यायपूर्ण ढंग से ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया था। तो उसने गोद निषेध क्या था, जैसे पहले राजाओं को अगर जो बच्चे होते थे उत्तराधिकारी होते थे, पर अगर नहीं बच्चे हैं तो गोद लेकर वो उत्तराधिकारी अपना घोषित करते थे। ये चीज करने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि नहीं, अब अगर किसी बच्चे का नेचुरल उत्तराधिकारी नहीं होगा तो उसको ब्रिटिश शासन में मिला दिया जाएगा। इससे देसी राजाओं में असंतोष उत्पन्न हो गया और अंग्रेजों के विरुद्ध कार्य वो विद्रोह करने के लिए तत्पर हो गए। फिर मुगल सम्राट के प्रति दुर्व्यवहार। अब देखिए मुगल सम्राट, ये बात ठीक है कि वो बहुत ज्यादा लोकप्रिय उस समय नहीं रह गए थे, परंतु लोगों के लिए तो वही सम्राट थे और उनसे जब दुर्व्यवहार करते थे अंग्रेज तो लोगों में असंतोष आता था। तो मुगल साम्राज्य की शक्ति बहुत क्षीण हो गई थी, तब भी उसका स्वतंत्र अस्तित्व शेष था। प्रजा मुगल सम्राट का सम्मान करती थी एवं सिक्कों पर मुगल शासकों का नाम मुद्रित किया जाता था। कंपनी के उच्च पदाधिकारी तक उसको झुककर सलाम करते थे, किंतु सन 1835 से उसका नाम मुद्राओं पर अंकित होना बंद हो गया और अंग्रेजों ने उसका सामना करना छोड़ दिया। इन सब का परिणाम यह हुआ कि यहाँ की जनता अंग्रेजों के विद्रोह विरुद्ध विद्रोह करने के लिए उद्वेलित हो उठी और उसी के नेतृत्व में भारतीयों ने अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह का झंडा खड़ा कर दिया। फिर ईस्ट इंडिया कंपनी का कुशासन, जो ईस्ट इंडिया कंपनी का मैनेजमेंट करने में अक्षमता थी, ये भी एक कार सामने आ रही थी। तो ईस्ट इंडिया कंपनी के संचालक विदेशी अंग्रेज थे, इसलिए वे भारतीयों का सम्मान नहीं करते थे। वे भारतीयों के साथ बड़ा अमानवीय व्यवहार करते थे और उन पर अनेक अत्याचार करते थे। लुडलो नामक अंग्रेज ने भी इस तथ्य को स्वीकार करते हुए लिखा कि पक्की ईस्ट इंडिया कंपनी की सरकार फिजूल खर्ची, अकुशलता और बेईमानी से भरी हुई है। तो ये ईस्ट इंडिया कंपनी का जो कुशासन था, जो शोषण था, ये भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का राजनीतिक कारण बन रहा था।
अंग्रेज अधिकारियों की तानाशाही, तो इस तानाशाही के कारण तो कृषक परेशान थे, मजदूर परेशान थे, ठीक है। वे व्यापारियों का माल कम दामों पर बलपूर्वक लेते थे और जुलाहों को कम मूल्य पर देकर कपड़ों के थान में भी ले जाते थे। तो ये जो अमानवीय व्यवहार था ये भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का बहुत बड़ा कारण बन रहा था। सरकारी नौकरियों में भारतीयों की उपेक्षा, एक तो इसमें दो चीजें होती थी, एक तो नौकरियों में उच्च पदों पर भारतीयों की तैनाती नहीं की जाती थी, दूसरा जो तनख्वाह या सैलरी थी उसमें भी भेदभाव था। तो सन अठारह सौ सत्तावन में थॉमस मुनरो ने गवर्नर जनरल से कहा कि भारतीयों को सरकारी नौकरियों में अंग्रेजों के समान उच्च पद पर नियुक्त करने की प्रार्थना की, लेकिन उस समय गवर्नर जनरल ने ध्यान नहीं दिया और उच्च पदों पर केवल अंग्रेजों की नियुक्ति होती रही। तो ये जितने बुद्धिजीवी हमारे यहाँ घूंट पीकर चुपचाप देख रहे थे और उनके हृदय में क्रांति की ज्वाला धड़क रही थी जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में फूट गई। आर्थिक कारणों की अगर बात करें तो आपको ये पता है कि सबसे ज्यादा जो इंटरेस्ट या सबसे ज्यादा जो बड़ा कारण अंग्रेजों का भारत के शोषण में रहा वो आर्थिक कारण रहा। जो एक बड़ा इंपॉर्टेंट शब्द बार बार यूज होता था, वेल्थ ड्रेन या ड्रेन ऑफ वेल्थ, ठीक है। यहां से जितने साधन और संसाधन थे वो अंग्रेज ले जाकर अपने यहां क्या करते थे, इस्तेमाल करते थे। तो एक तो सबसे पहले उन्होंने हमारे भारतीय उद्योग धंधों को खत्म किया। हम क्या बन के रह गए, एक mere exporter of raw material बन के रह गए और इंपोर्टर ऑफ फिनिश्ड गुड्स बन के रह गए। यानी हम केवल कच्चा माल का एक्सपोर्ट कर रहे थे, जबकि उससे पहले हम क्या करते थे, अच्छी अच्छी चीजें बना के पूरी दुनिया में भेजते थे। पर अंग्रेजों के यहाँ क्या हुआ, औद्योगिक क्रांति शुरू हुई तो यहाँ से ज्यादा से ज्यादा कच्चा माल वो अपने देश में ले जाने लगे और वहां से फिर हम इंपोर्ट करने लगे फिनिश गुड्स, जो यहाँ कंप्लीट नहीं कर पाती थी। तो अंग्रेजों के आगमन से पूर्व भारत आर्थिक रूप से काफी समृद्ध था, किंतु अंग्रेजी शासन की स्थापना के पश्चात से समाज में प्रत्येक वर्ग की आर्थिक स्थिति और बड़ी दयनीय हो गई। अतः समाज के आर्थिक असंतोष के कारण क्रांति होनी निश्चित थी। संक्षेप में अगर क्रांति की बात करें तो भारतीय उद्योग धंधों का विनाश ये बड़ा कारण बना। सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का एक कारण यह भी था कि अंग्रेजों की व्यापार नीति के कारण भारतीय उद्योग लगभग ठप हो गए। इंग्लैंड की मशीनों द्वारा बनी वस्तुएं भारतीय उद्योगों द्वारा बनी वस्तुओं की तुलना में अधिक सस्ती और सुंदर होती थी, तो यहाँ से कंपटीशन नहीं हो पाता था। इससे विदेशी वस्तुओं की बिक्री में वृद्धि हो गई और भारतीय वस्तुओं की बिक्री अत्यधिक घट गई। परिणाम स्वरूप व्यापारी वर्ग क्रोधित होगा और देसी उद्योग धंधे बंद होने लगे। कृषकों का शोषण की अगर बात करें तो इसमें क्या पॉइंट्स आ जाएंगे। अंग्रेजों ने जमींदारों को भूमि का स्थायी स्वामी बना दिया और किसानों से मनमाना लगान वसूल करने लगे, जिससे किसानों की स्थिति शोचनीय हो गई। वे ऋण से लद गए और अपनी आजीविका कमाने में असमर्थ हो गए। कृषक कोई अन्य उद्योग धंधे या व्यापार भी नहीं कर सकते थे, इसलिए उनके पास पर्याप्त धन का अभाव था। तो कृषकों का जो शोषण हो रहा था वो भी कारण बन रहा था। धन का विदेश जाना, जो अभी मैंने बताया ड्रेन ऑफ वेल्थ। अंग्रेज अधिकारी भारत में अल्प समय के लिए कार्यभार संभालने आते थे तो उन्हें भारतवासियों के हितों से कोई दिलचस्पी नहीं होती थी। वे तो भ्रष्टाचार और घूस आदि लेकर अधिक से अधिक धन अर्जित करके अपने देश को लौट जाते थे और वहां जाकर विलासितापूर्वक जीवन व्यतीत करते थे। तो ये आंसर्स आप इस तरह लिख सकते हैं। और यहाँ पर असीमित धन विदेश जाता था और इससे लोगों में विद्रोह होता था। तो ये आंसर्स आपके सामने मॉडल आंसर्स हैं, इन पॉइंट्स के साथ इन आंसर्स को आप लिख सकते हैं।
फिर अनेक लोगों का बेरोजगार होना, अब देखो अनएम्प्लॉयमेंट होगा तो जाहिर सी बात है इससे विद्रोह तो होगा ही। तो लोगों को कोई रोजगार नहीं मिलता था, केवल स्वार्थ सिद्धि करते थे अंग्रेज, और खास करके सरकारी नौकरियों में भारतीयों को जगह नहीं दी जाती थी। इस कारण भी क्या था, एक बहुत बड़ा असंतोष और विद्रोह की भावना चल रही थी। अगला सवाल है कि सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के सैनिक कारणों पर प्रभाव डालिए, क्या मिलिट्री रीजंस थे? तो भारतीय सैनिकों में पर्याप्त असंतोष था। पैदल सेना के भारतीय सूबेदार जो ऊंचे से ऊंचा वेतन मिलता था वह नए यूरोपीय रंगरूट के वेतन से भी कम था। तो जो भारत में ऊपर वाले सूबेदार थे जिनको बहुत बड़ा सैलरी मिलना चाहिए, उनको नीचे की रंगरूट के बराबर सैलरी दी जाती थी, यानी वेतन में असमानता थी। भारतीय सिपाही के लिए कोई उन्नति या प्रमोशन नहीं था, उसके लिए रिसालदार के रूप में भर्ती होकर रिसालदार के रूप में ही रिटायर होना पड़ता था। सैनिकों के आत्मसम्मान को पग पग पर कुचला जाता था। परेड के समय भारतीय सैनिकों को अपमानित करने के लिए गाली गलौज का निंदित व्यवहार किया जाता था। उन भारतीय सैनिकों को पदोन्नति देती थी जो ईसाई बन गए। इस बात के प्रयत्न किए गए कि हिंदू सैनिकों को ईसाई धर्म में दीक्षित किया जाए और अठारह सौ छप्पन में सामान्य फौजी भर्ती का कानून स्वीकृत हुआ। तो बार बार रिलीजन कन्वर्ट करना, इसके अलावा भारतीय सैनिकों को नीचा दिखाना, ये सारी चीजें कहाँ दिखाई दे रही थी? ये सारी चीजें आर्मी में या मिलिट्री में दिखाई दे रही थी। इसके पर्याप्त अनुसार कोई भी सिपाही समुद्र पार जाने से इंकार नहीं कर सकता था। अब क्या हुआ, हमारे यहाँ माना जाता था कि समुद्र पार करना पाप है, लेकिन बोला गया कि नहीं, हर सिपाही को जाना ही पड़ेगा और इंकार नहीं कोई कर सकता। भारतीय सैनिकों ने इसे बहुत बुरा समझा क्योंकि समझते थे कि इससे धर्म भ्रष्ट होगा। अवध सैनिकों का केंद्र था तथा जब उसने सन अठारह सौ छप्पन में अंग्रेजी राज में मिलाया गया तब रियासती सेना को तोड़ने के परिणाम स्वरूप साठ हजार लोग जो सेना में थे बेरोजगार हो गए। अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अवध में बहुत बड़ी सेना थी और अवध को जब मिला लिया गया तो आर्मी वाला अलग थे और वो सेना बेरोजगार हो गई। सर जॉन केमी के अनुसार दिसंबर सन अठारह सौ तिरपन में कर्नल टकर ने बहुत साफ शब्दों में इस बात को लिखा कि कारतूसों में गाय और सुअर दोनों की चर्बी लगाई जाती थी। विद्रोह का तात्कालिक कारण, देखिए मैं जिसकी चर्चा कर रहा था, एकदम इमरजेंट कारण जो था वो चर्बी लगे कारतूस थे और इससे जो है सिपाहियों को भड़क गए क्योंकि उनको उसको मुंह से काटना था, उन्होंने उसके लिए मना कर दिया। अगला सवाल है कि अठारह सौ सत्तावन की असफलता के कारण क्या थे। अभी बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसके दो तीन कारण, जैसे मान लीजिए पहले से डेट इकतीस मई तय थी, अचानक दस मई हो गई, संगठित नहीं था, कोई प्लान नहीं था, उसके बाद रीइंफोर्समेंट नहीं था, जो हथियार लूटे गए थे वही यूज किए जा रहे थे, बाद में कहां से आएंगे इसकी कोई प्लानिंग नहीं थी। तो सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता के निम्नलिखित कारण थे। विद्रोह सीमित क्षेत्र में फैला, यानी कि नर्मदा मध्य प्रदेश के नीचे ज्यादा पहुंचा ही नहीं। नर्मदा पार का दक्षिण भारत और राजपूताना पंजाब की अधिकतर रियासत नेपाल और कश्मीर के शासकों से अंग्रेजों को सहायता मिलती रही। डब्ल्यू रसल ने भारत में मेरी डायरी में लिखा कि यदि सारे भारतवासी उत्साह और हिम्मत से अंग्रेजों के विरुद्ध मिल जाते तो अंग्रेज पूर्ण रूप से नष्ट हो जाते। झांसी की रानी, अवध के तालुकदार और अन्य छोटे छोटे सरदारों को छोड़कर कोई भी नरेश विद्रोहियों में सम्मिलित नहीं हुआ। सिंधिया और होलकर के पास छियानवे हजार अंग्रेज सैनिक थे, वफादार बने रहे और उनकी सेनाओं ने हालांकि विद्रोह कर दिया था।
भारतीय नेताओं का कोई सामान्य हित नहीं था, ये इंपॉर्टेंट बात है। सभी जगह अलग अलग कारणों से लोग आक्रोशित थे और अलग अलग कारणों से लड़ रहे थे, कोई एक रीजन लेकर नहीं लड़ रहे थे। प्रत्येक का अपना अलग अलग स्वार्थ था और किसी अन्य के साथ सहयोग के लिए तैयार नहीं था। अंग्रेजों के पास Lawrence, Outram, Havelock, Nicholson, Edward जैसे कुशल व्यक्ति थे जिन्होंने इसका दमन किया। इसके विपरीत देश की उनकी टक्कर के सैनिक बुद्धि वाले व्यक्ति विद्रोहियों के साथ नहीं थे। क्रांतिकारियों को सेना में संगठन का भी अभाव था। बहादुर शाह को गिरफ्तारी के बाद स्पष्ट होने लगा कि कोई लीड करने वाला नहीं है, कोई लीडर नहीं है। भारतीय पुराने किस्म के शस्त्रों से लड़ रहे थे, वे अपनी तलवार और शस्त्रों की बंदूक का मुकाबला नहीं कर सकते थे। तो तलवार से बंदूक आप कहां सामना करेंगे? अंग्रेजों के पास तार, डाक तथा रेल की व्यवस्था थी, जबकि विद्रोही के पास ये नहीं था। तो संचार के माध्यम पर अंग्रेजों का कब्जा था। अभी समुद्र पर अपने नियंत्रण के कारण अंग्रेजों ने क्या किया, वापस सेना बुलानी शुरू की, हथियार बुलाने शुरू किए और भारत के पास ऐसी कोई सेवा थी नहीं विद्रोहियों के पास, तो वो किसी से मिल नहीं पाते थे। तो यह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण सवाल थे जिसके थ्रू हमने पूरी क्रांति के कारण, उसके स्वरूप, इससे संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को रिवाइज करने का, फैक्ट के इंफॉर्मेशन को देखने का प्रयास किया। I hope कि ये सवाल आपको इंपॉर्टेंट लगेंगे और आप इससे परीक्षाओं में आंसर्स ठीक से लिख पाएंगे। एक बात का और ध्यान रखना है कि मैग्नेट ब्रेन्स अपनी एक वेबसाइट भी है मैग्नेट ब्रेन्स की, magnet brains dot com, यानी W W W dot magnet brains dot com. यहां पर आप CBSE Hindi class twelve select कर सकते हैं या कोई भी क्लास आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपने क्लास 12 सेलेक्ट किया तो आप मेरे साथ इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल और अर्थशास्त्र की डिटेल पढ़ाई कर सकते हैं। इसके अलावा olympiad, CUET, spoken English, IIT JEE, NEET और हर क्लास का आप सेलेक्ट कर सकते हैं क्लास और डिटेल में अपनी पढ़ाई कर सकते हैं अदर्स टीचर के साथ भी। तो यहाँ पर आपको कंप्लीट चैप्टर का रिवीजन, इसके साथ साथ छोटे छोटे topic wise videos, MCQs, NCERT solutions, सारी चीजें आपको यहाँ डिटेल में मिलती हैं और आप एमसीक्यूज और एनसीईआरटी सॉल्यूशन से भी अपने सारे क्वेश्चंस को तैयार कर सकते हैं। तो आप मेरे साथ जैसे अगर इतिहास पर आएंगे तो इस तरह से आपका चैप्टर शुरू होगा और आप पूरे सिलेबस को क्रमबद्ध तरीके से वेबसाइट पर जाकर पढ़ सकते हैं। और ये सारी की सारी शिक्षा बिल्कुल निःशुल्क है, आपको इसके लिए कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है। आपको सिर्फ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है। आप इस Video को भी लाइक करिए, ज्यादा से ज्यादा कमेंट करिए और लोगों तक पहुंचाइए ताकि और वीडियोस हम आप तक लेकर आते रहें। तो मिलते हैं स्टूडेंट्स अगली Video में, तब तक अपना बहुत ध्यान रखिए। Take care, bye bye.